के तो बहुत कुछ बोल जाते हैं कन्हैया कुमार, भारत तेरे टुकड़े होंगे ऐसे बयानों को लेकर भी बहुत बार सुर्खियों में आ चुका है JNU. तो कन्हैया कुमार अपनी शख्सियत के लिए चर्चा में आ चुके हैं पहले और JNU से ही आए हैं, जहां पर उनकी पीएचडी खत्म होने का नाम नहीं लेती है। सवाल कई बार इस पर हो चुके हैं और लगता है कि इस बार चुनावी मैदान में तो शायद उनकी पीएचडी खत्म हो जाए। AK मिश्रा जी, बेगूसराय की रणनीति को भी समझ लेते हैं। अब चर्चा यहाँ तक पहुंची है, कन्हैया कुमार आ चुके हैं, उनकी वो तस्वीरें दिखी हैं, तो ये भी ये भी आ, सवाल करना चाहूंगी, बेगूसराय में कंपटीशन कैसा देखा जाए?
नहीं, मैं आपको बताता हूं, एक्चुअली बेगूसराय की लड़ाई आम चुनावी लड़ाई नहीं है।
हाँ। हम्म।
ये लाल सलाम वर्सेस भगवा प्रणाम, लाल सलाम वर्सेस भगवा प्रणाम की लड़ाई है।
हम्म।
मतलब दो आइडियोलॉजी की लड़ाई है। कम्युनिज्म जो एक इन लोगों का है, मार्क्सिस्ट वगैरह लेनिन की आइडियोलॉजी, और बीजेपी की जो आइडियोलॉजी है उसकी लड़ाई है, जो संघ की आइडियोलॉजी है। मैं एक चीज बोलूंगा, आज तक ठीक है, ये जो हमारे प्रत्याशी हैं वहां पे कन्हैया कुमार अच्छा बोलते हैं, सारी चीजें हैं, उलझा के रखते हैं।
हम्म।
मैं ये बोलूंगा ना, अगर ये जीत गए तो मैं मान लूंगा कि इनकी पीएचडी की डिग्री पूरी हो गई।
अच्छा, अब मोदी जी, मोदी जी सुलझा के रखते हैं।
अब ये वायबा चल रहा है JNU में तो पीएचडी की डिग्री पता नहीं पूरी कर पाए कि नहीं कर पाए, लेकिन चुनाव जीत गए तो मैं मान लूंगा कि ये वाइबा इनका चल रहा है चुनाव और ये जीत गए।
नहीं तो ये भी, ये भी हम्म। हम्म।
अगर नहीं जीते, अगर मान लीजिए नहीं जीते, तो पूरी एक आइडियोलॉजी की ये हार होगी और JNU और वहां के टीचरों की हार मैं मानूंगा।
हम्म।
मैं ये बोलूंगा ना, अगर ये जीत गए तो मैं मान लूंगा कि इनकी पीएचडी की डिग्री पूरी हो गई।
अच्छा, अब मोदी जी, मोदी जी सुलझा के रखते हैं,
अब ये वायबा चल रहा है JNU में तो पीएचडी की डिग्री पता नहीं पूरी कर पाए कि नहीं कर पाए, लेकिन चुनाव जीत गए तो मैं मान लूंगा कि ये वाइबा इनका चल रहा है चुनाव और ये जीत गए।
नहीं तो ये भी, ये भी हम्म। हम्म।
अगर नहीं जीते, अगर मान लीजिए नहीं जीते, तो पूरी एक आइडियोलॉजी की ये हार होगी और JNU और वहां के टीचरों की हार मैं मानूंगा।
हम्म। लेकिन देखिए ये भी तो है ना कि अगर वहां पर हम गिरिराज सिंह के साथ कंपटीशन देख रहे हैं तो गिरिराज सिंह, मनोज यादव जी आ रही हूँ।
हैं? तो सीतारमण भी हार जाएंगी, निर्मला सीतारमण भी हार जाएंगी क्या?
मतलब जनता, जनता का कोई इसमें रोल नहीं है, ऐसा, ऐसा बता रहे हैं के जी।
नहीं, एके जी कौन सा विश्लेषण कर रहे हैं, मुझे
हाँ नहीं नहीं, मैं
वही हम कह रहे हैं
बड़ा फनी सा लग रहा है,
एके मिश्रा जी से ही सवाल कर रही हूँ।
अरे साहब नहीं नहीं,
मैं समझ ही नहीं पा रहा हूं।
मनोज यादव जी, एके मिश्रा जी से ही सवाल कर रही हूँ।
आपको आ, आपको आपको तो बस मनी मनी हर चीज चाहिए आपके भैया।
अरे वहीं से निर्मला सीतारमण जी हैं,
आप प्रधान, अब की बार अखिलेश यादव, माननीय अखिलेश यादव प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे।
कौन सी
जो उन्होंने बोला है अगला प्रधानमंत्री
मुद्दा,
नहीं बनेंगे,
उत्तर प्रदेश से होगा वो मनोज
मुद्दा भटक जाएगा, मुद्दा
ये तो उन्होंने
यादव होंगे।
भटक
भी कह दिया। ये
खुश,
जाएगा एके मिश्रा जी,
आप नई बात बताइए ना,
अब खुश हो गए ना, अब आपको अच्छा
पर्सनली नहीं जाना है,
कोई अच्छी बात बताइए।
लगने लगा होगा विश्लेषण।
पर्सनली नहीं जाना है एके मिश्रा जी। देखिए ठीक है, उनका एक, एक विचार है, वो रख सकते हैं अपनी बात।
मेरा एक सवाल है एके जी से कि
नहीं नहीं, विचार मेरे भी हैं बहुत साहब।
मनोज यादव जी को सुन लेते हैं एके मिश्रा जी पहले, फिर मैं अपना सवाल जोड़ूंगी।
जो महंगे चुनाव हो रहे हैं इस बार,
हाँ बोलिए बोलिए।
हाँ बोलिए,
इस बार भारतीय इतिहास में सबसे महंगे चुनाव हो रहे हैं, इस पे एके रा-, एके मिश्रा जी का क्या है सोच विश्लेषण, वो बताएं।
मैं बिल्कुल बोलूंगा। मेरे साथ बैठे, मेरे साथ बैठे हुए एंकर, मेरी
बेमतलब वाली बात कर रहे हैं।
मैं सवाल कर रही हूँ,
मर्यादा यह है सर, मैं आप लोगों की तरह
हाँ
मैं सवाल करूंगी मनोज यादव जी।
कुछ भी नहीं बोलता हूं। मेरे साथ बैठे हुए एंकर या आप लोग पूछेंगे तो मैं बोलूंगा, और इसमें मैंने ब्लॉग भी लिखा
अच्छा,
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
हुआ है, जाके देख लीजिएगा।
हम मैं सवाल पूछ रहा हूं, महंगे चुनाव के बारे में
तो पूछिए, आप एंकर को बोलिए,
आप, आप तो
बोलिए।
अगर एंकर परमिशन
काला धन
कोई मुद्दा
देती हैं तो मैं ज़रूर बोलूँगा, सर।
मनोज यादव जी, मनोज यादव जी,
2000 करोड़ रुपए से ज़्यादा पकड़ा गया है चुनाव में, उस पे बोलिए।
देखिए, डिबेट को कंडक्ट कराने का अधिकार एंकर को है। अगर एंकर पूछेंगी तो मैं दिन भर बोलूँगा।
ए के मिश्रा जी, ए के मिश्रा जी, मैं बोलूं, मैं बोलूं?
हाँ बोलिए।
हाँ मनोज यादव जी, आप पहले अपनी बात कंटिन्यू कर ले, फिर मैं सवाल ऐड कर दूँगी।
अरे मेरे सवाल है भैया। जी।
चलिए ठीक है, आप बोल लीजिए, आपको जितना बोलना बोलिए पहले।
देखिए, मोदी जी ने कहा था 2014 में कि अच्छे दिन आएँगे, और मोदी जी के भाषण से अच्छे दिन आ गए जैसा भाषण गायब हो चुका है।
हम्म
मैं जानना चाहता हूँ इस पैनल से, चाहे वो बीजेपी के हो, चाहे आप एंकर हो, चाहे एके जी विश्लेषक के तौर पे हो, वो बताएँ इस बात को, अच्छे दिन क्यों नहीं आए?
हम्म नहीं, एंकर से सवाल क्यों करेंगे सर? नहीं, एंकर से सवाल क्यों करेंगे? सवाल करने का हक मेरा है।
आखिर अच्छे दिन की बात होनी चाहिए कि नहीं?
नहीं नहीं, मैं दे दूँगा जवाब, कोई बात नहीं है।
दूसरी महत्वपूर्ण बात मैं कह रहा हूँ, सुनिए सुनिए, उत्तर प्रदेश के बजट के बराबर उत्तर प्रदेश में इन्वेस्टमेंट हुआ सत्रह अठारह उन्नीस में।
हम्म
और ये बात बताइए कि आखिर इस वक्तव्य का ज़िक्र क्यों प्रधानमंत्री और योगी आदित्यनाथ नहीं करते हैं?
मैं सवाल ही करने जा रही थी सर।
बता।